जी फाइब डाउनोड करो ते विखो पूरे एपीसोड बिल्कुल फ्री चोकलेट एंड मिक्स बेरी पुडिंग ते ब्रेड नू प्रोसेस करनली आपाना दो या तेन स्लाइसीज दा बैच बना मांगे ते उस्तो बाद एदे एजीज नू ट्रिम कर लाना ते होना आपा छोड़े-छोड़े स्क्वेर्ज बना मांगे दे ते होना सी ब्रेड नू भी छोड़े-छोड़े क्यूब्स दे विच कट चुके हैं आदेखो किन्नी वधिया लग रिया ब्रेड एनू मैं ऐसे प्लेट से ट्रांस्फर कर लाना जी ते होने जीडी चौकलेट है इनू आपा छोड़े-छोड़े पीसीज दे विच है कैलो ब्रीक कटना भी क्या साख देऊं ते जी बिल्कुल एसे त्रीके ना आपा चौकलेट नू प्रोसेस कर लांगे बिल्कुल ब्रीक आपा कट कर लेना है ते फिर कंटीनू कर देया जी अगला स्टेप ते होना सी कटिंग चौपिंग दा प्रोसीजर पूरा कर चुकियां जी नेक्स्ट टेप है जी ये चौकलेट आए इनू मेल्ट करना है सब तो पहला दा जी पैन नू करांगे गरम हुण एदे बीच असी एड करना है जी थोड़ा या पानी इत्थे मैं 500-600 अमल पानी आड कर रहा है मतलब की अद्दक पैन आपा पार्दांगे पानी देनाल पानी पानी ने ची अएड करना लगिया एक खाली बाउल ते अच्छी हो एगा कि जदो पानी करम होएगा फिर उस देनाल बाउल करम होएगा ते ऐस गरम बाउल ने आपा चोकलेट नँ करना है जी अच्छा नमन जी अपा इन्हों सिद्धा क्यों नी मेल्ट किता है अधा पानी पुनी रख के क्यों गर रहे हैं एक्चुली नेलम जी जड़ी हे चौकलेट उन्दी है न ए बड़ी हीट सेंसिटिव इंग्रीडियेंट है एडू में बहुत जादा हाई हीट नी दे सागदा जड़ी साथी कोकिंग रहें जुन दी है ए बहुत जादा हाई हीट हुन दी है इस करके अपाने एक मीडियम प्यार कीता है ताकि इसनों डिरेक्टली आप बहुत जादा हीट ना कर दी है नहीं ता कई वर कि हुंदा ने जड़ी ये चौकलेट है एदे जिना भी कोको बट जादा है वो बिलकुली सेपरेट हो जादा है चोकलेट बिटर हो जादी बहुत करदी है इसलिए आपा इसनों बफर दिने ये इस मैथर लू केंदे डबल बॉयलर तै मैं मिन बड़ा चंगा लगया दूसी एक कोईस्चन पुछ या ते वैसे तो नों कुकिंग दा किना कि अधान जादा है तो नों ता बस सजना सवर्ना ते कोईस्चन पिरना ते नल जी मैं चंगा ओरिजिनल उन्न कुकिंग दा बहुत जादा शौंक है लाइक मैं नहीं नहीं चीजानु सिख दिया जी तुसी कुकिंग कर दे हो फ्रैंकली बोला था मैं तब्ड़ी कुकिंग व पसंद है मिन्हों जी बड़ा चंगा लगया जी कि तुसी साथ यह वीडियोस देखे रेसिपी स्ट्राइब कर दें मेरे लिए बहुत ही मोटिवेशनल गल्ला है जी आ देखो मैं गला गला तभी चौकलेट किन्नी सोनी मेल्ट हो रही है देखो एदा जड़ा कलर एदा ते शाइन थोड़ी होड़ा आनली मैं चाइड कर रहा है जी एक चमच बटर एसे हीट देविच इसनों आप मेल्ट कर दांगे ते नाल इस देविच मैं अड़ कर रहा है थोड़ा या स्ट्रॉबरी फ्लेवर साथे कोले सिरप आगा एगा एवी मैं एक चमच आड़ कर रह ते विच बाकी इड़िएंस एड़ करके एजड़ा मिक्सचर है अपना पुडिंग दा मिक्सचर उनों असी त्यार कर लेना जी पहला ता जी बावल नों सी बार काड़ लेना है तो ने देविच आड़ करना जी एब ब्रेट्स नू तेस दे नाल नाल असी आड़ कर रहा ह है नट्स थोड़े जी नट्स में गार्निश ली बचा रहा है तो चंगी तरह जिसनों आप मिक्स करांगे उन्हें इस टेस्टे होया किया जेड़ी इसी ब्रेड अड़ किती सी उन्हें चोकले नों बहुत वदी अब्सॉब कीता है तो आपा एड़ करांगे जी मिक्सड ब इसनों एक बर क्रें नेक्स्ट एपए जड़ी यह पूडिंग दा मिक्शेर आप तियार किता है एदी मोल्डिंग करनी है यह उन्हें करनी है एधे मैंवल यह कटोरियां यूस कर रहे है तो आपा एक कोलियां दे विछ पर्नागे इसनों ते देखो जी एस तरी के रहा ना बहुत ही केरफुली आप ये मिक्स्चर नो फिल करना है ते एक चीज़ा ते आन रखना है जी कोई दी एर गया आप न होवे ते कोशिश करो कि उसनों आप प्रेस करके बिल्कुल एवन कर लांगे ते मैं कॉलिया नो इस तरह पारदा रहना ते देखो जी बिल्कुल एसे तरी के नाल सारिया कोलिया आप रड़ी कर लांगे ते फिर इसनों सवा ठंडा करना है इसलिए फ्रिच रखांगे जी दस कमेट ली फ्रिच रखके फिर आपका कार देया जी इसनी टेस्टिंग फिर तोन दास देया फ्लेवर के स्तना दाजी देखो जी साड़ी चॉकलेट एंड मिक्स बेरी पुडिंग किननी बदिया लाग रही है ते जी एड़ी देर देसी कूकिंग कर रहे है ना बहुत जादा फ्लेवर्स जेड़े है उसनों फील हो रहे सी के बहुत मान कर रहे है जी बड़ी टेम्टिंग है दिख भी रही है अपक कर देया जिसनों टेस्ट ते लो मैं फे टेस्ट कर के देखो किस तरह बढ़िया जी रेसिपी बहुत स्वाद है नमन जी बहुत ज्यादा स्वाद मैं एड़ी पुडिंग कर दे बहार नी खा दी मैंना एक चॉकलेट देनाल जड़ा है जड़ा है जड़ा है ड्राइ दा अच्छा कॉम्बेशन बेठा है ना है जच आथा जड़ वख जुक्रिया था नू बहुत वरीया लगी साइटी रेसिपी बड़ा चेंगा लगया जे जिए जगाल दा C5 app डाउनलोड करो ते बेखो सारे एपीसोड बिल्कुल फ्री